चात्रों आज आप सबको दीपावल इत्योहार के बाद हम सबका जो मुलाकात दुबारा हो रहा है इसलिए आपको खास तौर पर विशेशा वुजालासा नमस्कार इसी कुशी में आज श्मशान उसका रचनाकार का जो नाम है मन्नु बंडारी जी मन्नु बंडारी का जन्मा 1931 में हुआ पहले ये मन्नु बंडारी जी का परिचय करके बाद में स्मशान या श्मशान नामत कहानी का साराम्श का परिचय करके बाद में कथा या कथा वस्तू के बारे में सविस्तार जानकारी प्राप्त करेंगे मेरे तरुना तरुनियों इसलिए अब आप सभी मेरे नवा युव का युवतियों आप सभी पाट्य पुस्थक को कोल कर पेज नमबर 147 से देखने की चाह व्यक्त करते हैं या चाह में मैं बिंती करूंगा कि आप सभी उसी चाह में देखते आगे बढ़िये लेखी का परिच्चय खिंदी कहानिकार मन्नु बंडारी का जन्म 1931 इस्वी में मध्य प्रदेश के भानपुरा नामक गाव में हुआ उच्च शिक्षा प्राप्ती के लिए आपने काशी हिंदु विश्व विद्याले में प्रवेश लेकर वहीं से यम्य की उपादी प्राप्त की नई पीडी की महिला कथाकारों में आपका विशिष्ट स्थान हैं आपका विवाह हिंदी साहित्यकार्श्री राजेंद्र यादव से हुआ आपने कहाणियों में नारी जीवन की समस्या वों को मारमिक ढंग से रेकांकित किया है नारी जीवन की मारमिक ढंग से रेकांकित किया गया है आपकी रचनाशेली सैयत और प्रवाह पूर्ण हैं भाषा सजीव और आडंबर शून्य हैं आपके कहानी संग रहा मैं हार गई तीन निगाहों की एक तस्वीर यही सच है एक प्लेट सैलाब आदी यह है कहानी कार याने लेकिका की परिचय लेकिका याने मन्नू बंडारी जी का परिचय पहाडी मनुष्य का परिचय देते हुए श्मशान से कहता है मेरे तरुणा तरुणियों जरा ध्यान से इसको समझ जीए और एक पर दुहरा रहा हुँ पहाडी मनुष्य का परिचय देते हुए श्मशान से कहता है यहाँ पर तीन पात्र आ गई पहाडी के बीच मनुष्य और श्मशान जीवन की पूर्णता के लिए वह फिर फिर प्रेम करता है देखिए आप समझना चाहिए पहाडी या पहाड पहाडी ही लिखेंगे पहाडी श्मशान को मनुष्य के जीवन की पूर्णता के लिए वह याने मनुष्य देखिए मेरे तरुणा तरुणियों मनुष्य फिर फिर प्रेम करता है जीवित रहने की ललक के चलते ही वहाँ हर वियोग जेल लेता है हर वियोग समझिये वियोग को जेल लेता है कुछ भी हो किसी को भी अगर नुकसान होने से भी मेरा जीवन को पूर्ण करने के लिए मैं क्या करने वाला हूँ मनुष्य फिर फिर प्रेम करता है जीवित रहने की ललक के चलते ही वहाँ हर वियोग जेल लेता है वियथा सह लेता है वियथा जीवन में पती पत्नी बाल बच्चे माता पिता चाचा चाची आदी सबी लोगों के बीच एकना एक तरह संगर्ष करते आये हुए वियथा सह लेता है क्योंकि सबसे अधिक प्रेम तो मनुष्या अपने आप से करता है तरण तरणियों समझिये आप कहते हैं ये मेरे जिगरी दोस्त या ये इनके अलावा मैं नहीं हूँ मैं अगर नहीं आने से वो नहीं आयेगा या आएगी कहते हैं मगर कुछ ना कुछ व्यथा दुख ज़्यादा होने से कोई हमारे साथ नहीं आयेगा मेरे नवयुवकों हमारे साथ रहने वाले माता पिता के रूप में बगवान हमारे पास रहता है नवयुवकों इसलिए उस अर्थ में अधिक प्रेम तो मनुश्या अपने आप उसे करता है हम कहते हैं उदाहरन के अंतरगत पती पत्नी को मेरा जान कहता है ठीक है दही का तौर पर उनके लिए जान हो सकता है या होगा मगर वो जान को जब खत्रा आएगा तब जान भी नहीं है कुछ भी नहीं है प्रस्तत कहानी में मन भंडारी ने इस सत्य को उजागर किया है ये प्रेम की बातों को उजागर करके उसमें याने मनुश्या में रहने वाले व्यथा व्यथा को बूलने के लिए प्रेम ये बात को पहाड़ी स्माशान से कहता है मनुश्य की स्वार्थ परता कोहीं भी जाएए किस अध्याई को पड़िये किस काविये या कविता को पड़िये मनुश्या नाम लेते ही स्वार्थ परता स्वार्था स्वार्था याने सेल्फिशनेस से मनिश्य को दूर करना या कराना बहुत मुश्किल है सुखा लोलुपता येवं जीवन की वास्तविकता का परिचय काराने हेतु प्रस्तुत व्यंग्यरचना चयनित है वास्तविकता ये वास्तविकता ये ये ज्यादा दिन तक नहीं चलेगा उनका अक्टिंग या अभिने का मूल हमें पता चले तो बाद में उनको गुरुणा करते हैं नेगलेक्ट करते हैं इसलिए कुछ भी हो कोई भी क्यों ना हो जीवन का जो वास्तविक विचार जीवन में जो सार्वजनिक सत्य के रूप में रहने वाले विचार के बारे में हम सोच कर समझ कर आगे बढ़े तो हर व्यक्ति के लिए याने इस विचार को समझ कर आगे बढ़ने वाले हर व्यक्ति को कि गुरुणा नामक शब्द से जरा दूर वह सकते हैं इसलिए वास्तविक सत्य जो है उसी के साथ साथ चलने के लिए आपके मात्रुश्री पित्रुश्री आपको मार्गदर्शन देते रहते हैं मगर उस मार्गदर्शन को इस उम्र में आप सुनने को तयार नहीं है जब खड़े रूपी दुक में जब आप गिरोगे या गिरते हैं तब मेरी मात्रुश्री हो या पित्रुश्री हो या पिताश्री हो कह देते हैं मैं नहीं सुना था या सुनी थी अगर सुने थो इस तरह का जो हादसा नहीं सामना करना पड़ता था ये मनिश्य का स्वाभावी का गुण मेरे हैं तरुणा तरुणियों इसलिए क्या करना सिंपल लिविंग है तिंकिंग जो वाक्य है ना वाक्य के मुताबिक हम चलने से बहतर है मानों या मनुश्य किसी तरह का विशे या दर्जा को देखकर सहन नहीं कर पाता चाहे अमीर बनो तब ये तरह टीका गरीब इपन में रही है तब अलज तरह की जो टीका इस तरह हर अवस्ता में हर जीवन की पहलुओं में भी मनुश्य अपना स्वार्त परता की मनो भावना में लोगों को याने अपने मित्रों को दोस्तों को देखते आगे बढ़ते हैं ये है स्मशान याने श्मशान नामक कथा या कहानी जो है संक्षिप्त साराम्ष इसका विकसित रूप ही कहानी है इसलिए मेरे तरुणा तरुणियों अधिक से अधिक जानकारी को हम पढ़ते पढ़ते समझते आगे बढ़ेंगे देखिए मेरे नवा युवका युवतियों किताब खोल कर ध्यान से शान्त रहकर शान्त रहकर आपके मन में रहने वाले किसी भी तरह का जो समस्या का हल दूंडा जा सकता है मगर आप कैसे रहना शान्त उस्तिती से अभी जो मैं पढ़ने वाला हूँ उसको ज़रा दिलचेस्पी के साथ देखते आगे बढ़िए मेरे तरुणा तरुणियों रात के दस बजे होंगे श्मशान के एक वोर डोम उने बेफिकरी से खाट बिचाते हुए कबीर के दोहे की उन्ची तान छेड़ दी जेही घट प्रेमना संचरै सोई घट जान मसा दोम शब्द का अर्थ है रक्षा करने वाला उदाहरन के अंतरकट सेक्यूरिटी गार्ड कहते हैं आप उस तरह रहने वालों का जो नाम है दोम इस तरह कबीर दाश जी की जो दोहा का एक पहला पंक्ती को गुन गुनाते उन्होंने बेफिक्री से काट बिचाते हुए ये गाना गाता है जैसे आप भी जब दुक हो या सुक हो या चैन में रहते समय आप भी बातरूम में जाते ही कोई भी नहीं कहते हैं कि आपको गाना गाने के लिए फिर भी हम इसी तरह गुन गुनाते नहा कर वापस आजाते हैं उसी तरह शमशान का दिल भराया ये एक सर्द आह बरकर अगुस ने पाहलू में खड़ी पाहाडी से कहा पाहलू बाजो में मैं इंसान को जितना प्यार करता हूँ उतनी ही गुरुणा उससे पाता हूँ देखिए ये मनुश्य का वास्तविक गुण है वो वास्तविक गुण के बारे में पाहाडी कह रहा है अब एक बार मैं इंसान को जितना प्यार करता हूँ उतनी ही गुरुणा उससे पाता हूँ जैसे तीन-चार मिनट पहले गुरुणा शब्द को मैं इस्तेमाल कियाना उसी तरह यहाँ पर पाहाडी मनुश्य का गुरुणा को ही मैं जादा देखते हूँ सभी मनुश्य यही चाहते हैं कि कभी उन्हे मेरा मुह ना देखना पड़े देखे हैं कभी मुह ना देखना पड़े किसका स्मशान का पर वास्तों में मैं इतना बुरा नहीं हूँ हकीकत में वरुजिनालिटी में संसार में जब मनुश्य को एक दिन के लिए भी स्थान नहीं रह जाता तब मैं उसे अपने गोद में स्थान देता हूँ देखे हैं श्मशान, रूपी, मनुश्य, अत्व के अंतरगत रहने वाले गोद में मनुश्य के लिए स्थान देता हूँ चाहे कोई अमीर हो या गरीब, रुद्ध हो या बालक मैं सब को समान अद्रुष्टी से देखता हूँ मुझे उंच नीच की जो भावना ये नहीं है पर इससे क्या होता है मेरे पास वह प्रेम नहीं जो मनुश्य की सबसे बड़ी निधी है निधी, खाजाना के रूप में रहने वाले निधी इनके पास नहीं है जिसके बल पर मैं उसके दिल में अपने लिए थोड़ा सा स्थान बना सकता नहीं जानता खुदा ने मेरे साथ ऐसी बे इनसाफी का सलू को क्यों किया देखिए शुमाशान का जो व्यत्था पहाड़ी से देखो वीरी महीं जो कर रहे हैं क्योंकि वसुंदरा या धर्ती पे जन्मे जा जन्म लेने के बाद हर जीवजन्तू के लिए लेक एक तरह का जो समस्या व्यत्था सुका दुख से रहते हैं उसी तरह यहाँ पर भी शुमाशान पहाड़ी पहाड़ी या शुमाशान के बीच में इस तरह का जो व्यत्था या उनके मन की मनो भावनावों को प्रकट कर रहे हैं मेरे नवयुवक युवतियों शायद समझ में आ रहा होगा आपको आ रहा है ना देखो चौता बिंच में रहने वालों को समझ में नहीं आ रहा है क्योंकि उनका चाहरा देखते ही हमें पता चल रहा है क्योंकि उनका दिमाज और कहीं है इसलिए उस तरह रहने से समझ में नहीं आएगा है ना जरा जो कहते हैं जो कहता है उसको सुनने की वो और आपका जो कान उस शब्द को ग्रान करने के भावनावों में तत पर रहना चाहिए मेरे नवायुवक युवतियों शाहर और शमशान के बीच कड़ी पहाडी मुस्कुरादी देखो और एक आदमी इन दोनों के बीच में आ गया वो है शाहर शमशान के बीच कड़ी पहाडी मुस्कुरादी उसकी यह व्यंग्यात्मक मुस्कुराट शमशान को रुदे में चुब गई चुब गई वैथा उसने पोचा क्या तुमारी कभी यह इच्चा नहीं होती कि तुमारे पास भी इनसान की तरह प्रेम बरा दिल होता है देखिये दिल दिल प्यार प्यार कहो न डाश है दिल होता जिसमें अपने प्रीय के लिए मर मिटने का तमना और शारी तमना मचलती रहती है कभी कभी दूर दूर से हवाये आती है और लैला मजनू और शीशी फरहाद की प्रेम कहानिया मुझे सुना जाती है तो सच मानना मैं तड़प कर रहा जाता हूँ की काश हे बगवान मुझे इस तरह का जो अवस्ता में रहने वाला जो मौका क्यों नहीं दिया मैं भी मजनू होता और लैला के वियोग में अपने को कुर्बान कर देता देखो इनके मन में किस तरह की जो बावना यह मनुश्या उनके पास जो या जिस चीज वस्तू ना रहते हैं उस की वोर ही ज्यादा सा ज्यादा आक्रुष्ट वो मेरे पास नहीं है सब कुछ है मगर वो मेरे पास नहीं है कैसा भी हो उसको पाने के लिए मैं प्रयास करना है प्रिय की प्रतिक्षा में राह में पलकों के पावडे बिचा कर बईटा रहता देखो रात बर मेरे प्रियतमा मजनू लैला के इंतजार में निरीक्षण में मैं रहता हूं वो नहीं तो मैं नहीं मैं नहीं तो वो नहीं उदारन के अंतरगत मेरे तरुन तरुनियों ताज महल किसलिए मशुहूर है कोई बता सकते हैं आसर शाह जहान देखो वो कह रहे हैं शाह जहान और उनके पत्नी की बीच में रहने वाला मुम्ताज के बीच में जो रहने वाला मोहबत इश्क प्यार के सांकीतिकर रूप में संसार में सात्वा अद्धुत इमारत का लो नाम लेकर आग्रा में ताज महल खड़ा है है ना उस तरह सावन की उटी घटाए मेरे मन में हूक उटाती आउरो हूक याने दर्द अगर वो यह लड़का वो लड़की को वो लड़की यह लड़के को नहीं देखने से कभी कभी दर्द होता है गुदाहरन कह रहा हूं यह मनुष्य के जीवन में हर एक युवक युवतियों में यह गुण रहना अनिवार यह मेरे नवयुवक युवतियों मगर वो ज्यादा नहीं होना चाहिए लिमिट भार करना नहीं है वो लिमिट के अंदर ही तहना अगर रहे तो अच्छा है इसलिए आगे देखिया हूं खूक वुटाती हूं क्याने दर्द और बसंत की सुर्मगी सांजे मेरे मन में तडप बन कर रह जाती प्रियका जीवन ही मेरा जीवन होता और उसकी मौथ मेरी मौथ देखो पर क्या करों इश्वर ने तो मुझे माशान बनाया है जिसके वृदय में प्रेम नहीं दिग्दता नहीं सारसता नहीं केवल धू धू करती आग की लापटे है श्माशान की जगह वैसा है देखिए मेरे तरुन तरुनियों इस तरह आप सभी इधर बैटे हैं मगर भविश्य में आप में से कोई बहुत वुत्तुंग शिकर पर वुत्तुंग स्थान पर रहते होंगे किसको पता जैसे आप आविश में ना आकर शांत रहकर जो काम करेगा उनके लिए जरूर एक ना एक उन्नत अस्तान जरूर मिलेगा मेरे नवयुवक युवतियों इसलिए आप जरा उज्वलमय भविश्य को देखकर याने नजर में रखकर आप काम करना चाहिए मन में उठने वाली भावना वो सहिता भावना वों के साथ आप इस सुम्बर में खाथ तोर पर आगे मत बढ़िये मेरे नवयुवक युवतियों ये भी गलत नहीं है मेरे मित्रों के जैसे रहने वाले गलत नहीं है लड़का लड़की के साथ लड़की लड़का के साथ बात करना गलत नहीं है मगर वो सहुरुदयता के साथ एक भाईचारे के रूप में वो बातचीत करना उचीता है करना ही है नहीं करे तो वो अलग सा हो जायेगा मेरे नवयुवकयुवतियों इसलिए जरा आप होशियारी के साथ वो विशे का जो विनिमाएं कीजिए गलत नहीं है मगर सतर्क रहना एक आंक से शमशान को और दूसरी आंक से शाहर को और उसमें बसे इनसान को देखने वाली पहाडी ने पूछा बड़ी तमन्ना है इनसान बनने की देखो पहाडी शमशान को पूछ रहा है की इनसान बनने की बनने की तमन्ना है इच्छा है देखो ये शमशान में वो गुण या भावना ये नहीं है इसलिए वो कह रहे है है ना इसलिए कानडा में डीवी जी गुंडपा डीवी गुंडपा जी जो कह चुके हैं की इरूवववद नल बिट्टू समझिए इरूववद नल बिट्टू इरदे इरूवद रा यडगे सागुवदे जीवना ना जाने पता नहीं है ये कानडा का जो उकति है किसको याने कितने मेरे चात्र चात्रों को समझ में आ जायेगा कुछ भी हो समझने का जो प्रयास जरा करते आगे बढ़ने से आपको अच्छा रहेगा इसलिए हर कदम आपके हर कदम प्रगती की वर बढ़ता रहे सदा हमेशा आगे की वर रहना चाहिए वो भी कैसे सहानुबूती से शरद्धा से और वईराग्य भावना से इस तरह हम आगे बढ़ सकते हैं मेरे तरुणा तरुणियों श्माशान ने कहा तमन्ना इच्छा मनुष्य के पास जैसा प्रेम मया हुरुदया है उसे पाने के लिए मैं अपने जैसे सव जीवन भी कुर्बान कर सकता हूं देखेगे इस मशान के मन में रहने वाला भावना ये कैसे हैं उसे पाने के लिए मैं अपने जैसे सव जीवन भी कुर्बान कर सकता हूं मगर कैसा दी हो ये श्माशान इंसान बनना बस देखो किस तरह है पहाडी मुस्कुरादी है ये पागल है पगला पगली इनको पता नहीं है इसलिए मेरे तरुना तरुनियों गलत मत समझिये ये सागर रूपी जीवन समझिये सागर रूपी जीवन में आने वाला प्रेम है मगर हमारे नवयुवक युवतियां तरुना तरुनियों समझते हैं सागर रूपी विशाल है प्रेम समझते हैं ये बिलकुल गलत है मेरे प्यारे पेस कालेज में पढ़ने वाले पेस वासियों इसलिए सागर रूपी जीवन में प्रेम एक दो तीन चार बूंद के रूप में सागर में मिलने वाले चाहे अम्बूत हो सकते हैं या जहर हो सकते हैं जैसे आप सोचते हैं जैसे आप आते हैं उस तरह जहर हो या अम्बूत हो आप समझना पड़ता है इसलिए जीवन विशाल है विशाल जीवन में हम सहुरुदयता, सहानुबूती, श्रद्धा और वैराज्यमनों भावना के साथ दीरे दीरे शांत रहकर आगे बढ़ना वास्तवी का गुण है मेरे चात्र चात्रों देखियें, जो है वो हम तो कहते जा रहे हैं, मगर उसको कैसे लेते हैं आपके दिमाग पर निर्बर है, पहाडी मुस्कुरादी इतने में ही किसी के करुण करंदन ने मशमशान के शुषक हुरुदय को दहला दिया शुषका ड्रई वनागिदा ये को छोटी सी भीड किसी शाव को लिये चली आ रही थी उसमें एक सुंदर नवयुवक फूट फूट कर रो रहा था मानो किसी ने उसका सर्वस्व लूट लिया हो लाश उतारी गई वह उस नवयुवक की पत्नी थी युवक का करांदन शुमशान के हुरुदय को बेद गया देखो वो युवक का करांदन रोने की जो अवस्ता को देख कर शुमशान का हुरुदय बेद गया आयो वो युवक किस तरह रो रहा है देखिए हैं वैसा आप समझिए मेरे नवा युवक का युवतियों यह बगवान दिया हुआ वास्तवी का जो गुन या वस्तु के बारे में मैं कह रहा हूँ पुरुष के लिए महिला क्यों इतना पास रहकर मेरा जान कह सकते हैं क्योंकि पुरुष के लिए जो आवश्यकता के रूप में रहने वाला चीज या वस्तु उनमें रहते हैं उसी तरह महिला के लिए पुरुष क्यों इतना प्यान दिखता है या लगेगा उनके लिए जो चाहिए उस चीज या वस्तु इनके पास है अगर वो मिलने तक यहा तक जो रहता है दिरे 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 पास आकर किस तरह पास आकर मिलने तक उत्सु कता यह ना यह कता रहता ना जाने क्या क्या शम्द हम इस्तेमाल करें तो भी कम होगा जब दूर रहते हैं वो दूर पास आते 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 मन में शेरीर में उटने वाली जो भावना यह जो है ना किस किस तरह रूप लेते हैं हम तो कहा नहीं सकते है ना वो जब वो गुण या अवस्ता या जो मिलने वाले चीज मिले तो तब कोई भी कहने की जरूरत नहीं है वो आपने आप शान्त रहती है या रहता है इसलिए मेरे चात्रों ज्यादा नटकट करने वाली या करने वालों को बुजुर्ग लोग क्या कहते हैं अरे ये चोकरे को जल्दी शादी कराओ जी तब अपने आप ठीक हो जाएगा क्यों कहते हैं जिम्मेदरी जो मिलने वाला चीज मिलेगा ना मिलने के बाद उसका पेट पालन बाल बच्चे के लिए कमाना है ना काम करना है ना काम में लग जाएगा तब देखो इनका असलियत इसलिए हमारे बुजुर्ग हम सब के बुजुर्ग इस तरह कहते हैं इसका मतलब वो है किसलिए जो आपल जो रहेगा ना ये समझिया पहला लाते ही पहला अपल को या सेबू को कैसे काते हैं उसका चिलका को भी नहीं चोड़ते है ऐसा आई आइ आई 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 वो ऐसा हम पूरा का पूरा काते हैं अगर उसके अंदर बीच में जो रहने वाला बीच जो रहेगा नो उसको भी हम कहते हैं दूसरा लाके दो जरा दिरे दिरे काते हैं और तीसरा लाके दो दिरे दिरे उसका मतलब है marginal utility समसीमान तो तुष्टी गुण खाने की गुण या स्वाद टेस्ट कम होते जाएगा इसी तरह पहाड़ी हो या मनुष्य शमशान के बीच में वारतालाब जो होता है ना मनुष्य के अंदर इस तरह रहने वाला गुण तुष्टी गुण कम होते जाना चाहिए तब आपने आप जो भी कहो वो बात सुनकर अपना काम करके आगे बढ़ेगा उसी तरह वो सुन्दर नवयुवक की पत्नी का लो लाश उतारे उतारने के बाद वो क्रंदन युवक सुन्दर वो भी सुन्दर नवयुवक का जो क्रंदन को देखकर स्माशान का हुरुदै बेध गया अयो मेरा लड़का किस तरह रो रहा है गाव में या अलग अलग जो प्रदेशों में अगर इस सवस्ता में कैसे रोते हैं रोने में भी अलग अलग किसम के अंतरकत रोते हैं चाती को मार मार कर सिर को मार मार कर या अलग अलग तरह के अंतरकत वो रोते हैं उसी तरह सारा क्रिया कर्म समाप्त कर जैसे तैसे उस युवक को संबाल कर वे लोग ले गए और श्मशान सोचता रहा कितना प्यार करता होगा यहाँ अपनी पत्नी को काश मैं भी किसी को यतना प्यार कर सकता देखो दूसरे दिन सांज के दुंदले प्रकाश में श्मशान ने देखा वही युवक आ रहा है उसके कल और आज के चहरों में जमीन आस्मान का अंतर था एक रात में ही जैसे वह बूड़ा हो गया था बूड़ा यने शारीविक तोर पर नहीं है मानसिक तोर पर बूड़ा हो गया आंके सूज कर लाल हो गयी थी वह पागलों की तरह लड़ कडाता हुआ आया और अपनी पत्नी की राक बटोरने लगा जहां पर जलायते ना उस जगह पर उसका जो राक यना आश को बटोरने लगा कुछ देर तक हिचकियां लेता रहा और उसके आंकों से निरंतरा अश्रू बहते रहे अश्रू आंसू फिर जैसे भावना वोंका बांद तूट गया वो हसीर फोड़ फोड़ कर रोने लगा और चीकने लगा तुम मुझे चोड़ कर कहा चली गई सुकेशी मेरे नवयुवक युवतियों पेंसिल से इस चोटा वाक्य को रेकांकित कीजिए क्यों कि सुन्दर नवयुवक की पत्नी का क्या नाम था या क्या नाम है वैसा पूछने से आप क्या लिखना है सुकेशी नाट पुलकेशी सुकेशी याद है कितनी बार तुमने कस्म काई थी कि जिन्दगी बर तुम मेरा साथ दोगी पर दो वर्षों में ही तुम तो मुझे अखेला चोड़ कर चली गई देखो इसलिए इस तरह बाते करते हैं कि जीवन लंबा सफर है ये लंबा सफर है करके हमें पता नहीं रहते है ये प्रेम में जो दूबते हैं इनको समझ में ही नहीं आता कि हम क्या कर रहे हैं कहां हैं कैसे हैं ये सब पता नहीं चलेगा इसलिए अब मैं तुमारे बिना जीवन नहीं रह सकता तुम मुझे अपने पास बुला लो नहीं तो मुझे ही तुमारे पास आने का कोई उपाई करना पड़ेगा देखो करना पड़ेगा करता हूँ करूंगा नहीं है तुम नहीं तो मेरे जीवन का कोई अर्थ नहीं है कोई सार नहीं कोई रस नहीं तुम ही तो मेरे जीवन थी मेरी प्रेरणा थी अब मैं जीवन रहकर करूंगा ही क्या मुझे अपने पास बुला लो मैं तुमारे बिना नहीं रह सकता नहीं रह सकता किसी तरह भी नहीं रह सकता इसी प्रकार वह विलाप करके रोता रहा सिर्फोडता रहा और मूगा श्मशान अपनी सूखी पथर आई आंकों से इस दुरुष्य को देखता रहा इंसान बनने की प्रेम करने की और अपने प्रिय के वियोग में इस नवयवक की भांती मर मिटने की तमन्ना और अधिक जोर पकड़ती रही वह यही सोचता रहा काश मैं भी किसी को इसी तरह दिलो जान से प्यार कर सकता देखो ये माशान रूपी मनुष्य का जो पागलपन है ये समझिये मेरे नवयवक की वतियों इनका जो पागलपन है क्योंकि इनके पास वो नहीं है न इसलिए अगर रहे था ये भी उनका पूंच को अंधर रख्या है चुपचाप रह सकता था मगर ऐसा है देखिए जिन्दगी उसके पाहलो में कड़ी पहाडी मुस्कुराती रही पाहलो में याने बाजो में कड़ी पहाडी मुस्कुराती है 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 ये देखो किस तरह उसको देखकर मन की जो व्यथा के साथ साथ उनके मन में याने उनके पास ना रहने वाले चीज़ उनके बारे में कैसे सोच रहा है देखो क्योंकि उनके बारे में गहराई के साथ रहने वाले जीवन का जो अर्थ के बारे में इनको मालूम नहीं है इसलिए इस तरह प्यार करने के बारे में सोच रहा है मानकर पहाड़ी मुस्कुराती है कि इसी तरह हम क्या करना चाहिए है हमारा जीवन जो है वो जीवन को भी हम जैसे बगवान दिया हुआ या हमारे भाग्य में किस तरह लिखा हुआ जो रहता है उसी तरह उसी विचार के साथ साथ आगे बढ़ने के बारे में याने काला हो गोरा हो सफेद हो पीला हो कैसा भी हो बगवान दिया हुआ जो रंग वो रंग के साथ साथ हमारे जीवन के कामरूपी रंग को बांटते या देते आगे बढ़ना बगवान के मुताबिक वास्तवी का जीवन का जो तरीका तवर डंग कह सकते हैं मेरे नवा युवक युवतियों मुस्कुराती रही आप भी चाहे कितना भी मुश्किल का क्यों ना हो या सरल का हो या समझ में ना आने वाली बात क्यों ना हो जीवन में हबेशा मुस्कुराते रहने के लिए प्रयास कीजिए मेरे नवा युवक युवतियों मुस्कुराने या मुस्कुराते या मुस्कुराने वाले चहरा देखने के लिए कोई भी गुसा नहीं करते अगर कुछ ना कुछ हादसा होने के जैसे हमाशा मुह गांट बनाकर कुछ आदमी रहते हैं उस तरह रहने से किसको फाइदा किसी को भी फाइदा नहीं है उनको भी फाइदा नहीं है मन में जो रहने वाली भावना उनको बूल नहीं सकते है उसके बदलें समस्या ये और भी बढ़ सकते हैं जिसलिए देखिए उसी मुस्कुराहत हसी कुशी के साथ साथ रो धोकर वह व्यक्ति तो चला गया पर शमशान के हुरुदे को उसके आंसु गरम सलाकों की तरह दग्द करते रहे दग्द यने दुख गरम सलाकों जैसे आईरन राड को बहुत गरम करने से कैसे लाल लाल दिखाई देता है ना उसी तरह इसलिए कह सकते हैं लाल गोरे गोरे चहरे पें काले काले चहश्मा उस तरह उसने पहाडी से कहा इस व्यक्ति की व्यथा ने मेरे हुरुदे को मथ डाला मथ दर्द हूक दर्द मेरे मित्रों के जैसे रहने वाले मेरे नव युवक युवतियों हूक और मथ दोनों शब्द का आर्थ है दर्द जरा समझिये यों तो यहां रोज ही ऐसे कितने ही व्यक्ति आते हैं पर जाने क्यों इसके दुख में इसकी वेधना में ऐसा क्या था जो मैं कभी नहीं बूल सकूंगा तुम देखना अब यह जीवित नहीं रहेगा एक दिन में ही अपनी प्रेयसी के व्योग में जिसने अपने शरीर को आधा बना डाला हो शरीर को आदा बना डाला हो वह भला कितने दिन इस प्रकार जीवित रह सकेगा कितने दिन वह अवश्य ही रो दोकर याने रो रोकर प्राण दे देगा हाउर मैं भी चाहता हूँ कि वह मेरी गोद में आ जाये और मैं दोनों को हमेशा के लिए मिला दूँ स्मशान की स्मशान इस तरह वो नवयुवक जो है ना वो नवयुवक की पत्नी याने सुकेशी के साथ मिलाने का प्रायास स्मशान करने वाला है इसलिए ये स्मशान सोच रहा है कि वो सुन्दर नवयुवक जादा दिन तक जीवित नहीं रहेगा जल से जल मेरे पास आएगा तब दोनों को मिलाता हूँ सारे दिन वह युवक के शव की प्रतिक्षा करता रहा पर शव ना आया हाँ आस्मान में जब सांज का दुंदल का चाने लगा तो वह युवक आया और वैसे ही पागलों की तरह प्रलाप करता रहा देखो कुछ दिनों के बाद तीन-चार दिन तक वह क्रम बना रहा फिर युवक का आना भी बंद हो गया तीन-चार दिन तक इस तरह युवक आता था जाता था बाद में गायब याने मस्थिश्क में जितने दिन तक याद रहेगा तब तक हम भी वैसा ही है मेरे चात्र चात्रों मेरे तरुण तरुणियों जब तक याद रहते हैं तब तक उसके बारे में सोचते रहते हैं तड़पते रहते हैं इस आपके अवस्ता भी वैसा ही है मचली पानी के बिना अगर रहे तो किस तरह तड़पते रहते न उसी तरह प्रेम में फसने वाले या प्रेम में रहने वाले डूब कर रहने वाले इस तरह मचली के जैसे पानी के बिना रहने वाला मचली के जैसे तड़पते रहते हैं वो खाने वाले मचली ये अलगत रहा खाने वाले मचली है पर समशान उसे ना भूल सका प्रतेक शव को वह जाने किस वुट्सुकता से देखता और फिर कुछ खिन्न हो जाता मन को जरा खेद होता है एक दिन उसने पहाडी से पूचा तुम्हे तो शाहर का कोना कोना दिकाई देता है बता सकती हो उस युवक का क्या हाल है देखो चार दिन आ गया चार दिन के बाद तो मैं उस युवक को नहीं देख रहा हूँ तुम पहाडी एना उपर है उपर से नीचे देख सकते हैं इसलिए कही न कही मेरे सुन्दर नव युवक को दिकाई देगा क्या अगर दिकाई देदे तो जरा मुझे बताना एक दिन उसने पहाडी से पूचा तुम्हे तो शाहर का कोना कोना दिकाई देता है बता सकती हो उस युवक का क्या हाल है पहाडी ने मुस्कुराते हुए कहा नहीं नहीं मैं नहीं बताऊंगा शुमाशान ने कहा मेरा अंत्ह करण रह रह कर कह रहा है कि अवश्य ही उसने आत्म हत्या कर ली होगी वह शायद नदी में डूब गया होगा या किसी ऐसे ही उपाई से उसने अपना अंत कर लिया होगा कि मैं उसकी लाश को भी नहीं पासका मेरी कितनी तमन्ना थी कि मैं उसकी प्रिया के पास पहुंचा देता इसकी जो तमन्ना है वो तमन्ना पूरा होगा या नहीं है हमें तो पता नहीं है बगवान को पता है मेरे तरुणा तरुणियों पहाडी ने पूचा तुम्हें विश्वास है कि वह मर गया होगा देखो श्माशान खीज उटा तुम तो बिल्कुल ही पत्तर हो जिसके हुरुदे को प्रेम की पीर ने बेद दिया हो वह कभी जीवित नहीं रह सकता पहाडी ने केबल मुस्कुरा दि ऐसा बात कर रहे हैं करा करा हसते हैं मुस्कुराते हैं आज कल के नवयुवक भी अलग अलग तरह हसते हैं इस तरह हसते हैं उस तरह हसने से किसी को कुछ भी फाइदा नहीं है मेरे तरुना तरुनियों इसलिए हसने से मोह कोल कर साहुरुदयता के साथ सहिष्णता के साथ विश्वास युकता हसी हसना चाहिए नहीं तो फाइदा नहीं है बनावटी हसी आजकल कोई भी अगर इधर उधर मिलने से करते हैं उससे क्या फाइदा है दिन आये और चले गए अपने आंचल में इंसानों को अपने प्रेमीयों के वियोग में आंसु बहाते देख स्मशान का मन इंसान के प्रती और अधिकश रधालू होता गया और यह एक क्रमसा हो गया की स्मशान इंसान के अलवकिक गुण गाया करता और पहाड़ी मुस्कुराया करती देखो इसी तरह उन दोनों के बीच में किस तरह वारतालाप हो रहा है ये वारतालाप जो है आप सभी गर में जाके या गर में हैं इसलिए आप भी अपने भाई हो बहन हो या माता पिता के साथ इस तरह जब आपके माता पिता या बुजुर्ग आराम से रहते हैं न तब उसके साथ विनिमाई वारतालाप के साथ विनिमाई कर सकते हैं मेरे तरुन तरुनियों नवा युवक युवतियों इसी के साथ हम भी याने हम सब मुस्कुराते हैं इस कक्षा को समप कराने की अनुमती आप से मैं चाहता हूँ मेरे तरुणा तरुणियों आप देते हैं ना देते हैं मानकर इस कक्षा को मुस्कुराते हुए समप करूँगा आप गर में याने उसको शान्त मन से और एक बार पड़ियें जो जो समझ में नहीं आएगा उसलिए उसको मैं क्या कह रहा हूँ पहला जो कक्षा से कहते आ रहा हूँ उसको रेकांकित कीजियें अगर मैं मिलने से मुझे से पूछ कर आपके जो क्लिष्टा मुसीबतों को दूर करके आगे बढ़ियें नहीं तो हिंदी जानते या जानने या पता रहने वाले कुछ आदमे आपके गर के आसपास रहे तो उन से भी पूछ कर आपके मन की शक या शंकावों को दूर करके मेरे नवा युवक युवतियों पढ़ियें समझियें सदा आगे की वर आपकी नजर रहना चाहिए मानकर आप सब को धन्यवाद